साउथीज दिल्ली के पुल प्रहलादपुर इलाके में एक मादवारा अपने ही जिगर के टुकडे को फर्स प्रोर की सिडियों से नीचे फेकने का संसनी खेज मामला सामने आया है ये पूरी बारदा घर में लगे CCTV में कैद हो गई पुलिस मामला दर्ज कर और बच्चे का मेडिकल करवा कर जांच में जुटी है घर में लगे CCTV फुटेज को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि महीला कितने गुस्से में थी और कितनी निर्दैता से एक समान की तरह अपने जिगर के टुकडे को सिड़ी से नीचे फेकती है घर में महीला और घरवालों के बीच किसी बात को लेकर मामुली कहा सुनी हुई और उसने सोते हुए तीन साल के बच्चे को उठा कर नीचे फेक दिया अपनी पत्नी की सारी करतूत का प्रूफ देने के लिए नितिन ने अपने घर में सीसी टीवी लगवाए जिससे उस महीला की सारी करतूत कैद को ताकि पत्नी की करतूत पुलिस और महीला के धरवालों को दिखा सके लेकिन चलाक महीला जगडे के बाद सभी फुटेज को फॉर्माट कर देती थी जिस वज़ा से नितिन को बाद में कुछ भी हात नहीं लगता लेकिन 21 जन्वरी को अपनी पत्नी द्वारा बेटे को सिड़ी से फैटना नागवारा गुजरा जगडे के दिन 21 जन्वरी को परिवार में कुछ मामुली कहा सुनी हुई तो महीला ने अपने ही जिगर के टुकडे को सिड़ीों से नीचे फैट दिया मैं लेटा दिया, मैंने हुई बच्च पुटाए था कपडे तो कमबाली कपडे दो रही थी इसने कपडे भी सारे पնख दिय मैं अबच्च अफट सीजर प्लोर से फच्ट फलोर अबी बच्चे की क्या आला थ работает है ऊप्चा कैसा तो पीछा कैसा है बच्या था था अ जो CCTV रिकवर हुई है उसमें डेट पुरानी शो हो रही है लेकिन परिवार का कहना है कि फॉर्मैट करने से DVR की डेट चेंज हो गई है और मामला बीती 21 जन्वरी का ही है साउथीज दिल्ली के DCP रोमिल बानिया ने वट्साप के जरीए इस मामले को पुष्टी करते हुए बताया कि पुलिस मामला दर्ज कर जांच में जुट गई है दिल्ली दरपन टीवी से शान अवास खान की रिपोर्ट दिल्ली दुटी कि झाल में वेल करें आकि का ओई ही है